दोस्तों, अगर आप MPPSC की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। इस बार जो है कंपटीशन काफ़ी कम होने वाला है क्योंकि सीटों की संख्या जो है वो कम है, परंतु आवेदकों की संख्या मतलब जितने फॉर्म भरे गए हैं वो भी काफ़ी कम है। तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि टोटल कितने फॉर्म भरे गए हैं और साथ में एक सीट में कितना कंपटीशन है और आगे की तैयारी के लिए स्ट्रेटजी वगैरह क्या होनी चाहिए, इसलिए वीडियो को पूरा देखिएगा। चलिए प्रारंभ करते हैं। अगर तो MPPSC 2024 की जो अभी वैकेंसी आई हुई है वहाँ पे अभी टोटल पोस्टों की संख्या 110 है, जो निश्चित तौर पर आगे बढ़ेगी और कुल आवेदन जो है एक लाख नब्बे हज़ार है। पिछले बार इतने लोगों ने एग्ज़ाम दिया था, ध्यान रखिएगा एक लाख अट्ठासी हज़ार लोगों ने पेपर अटैम्प्ट किया था और इस बार जो है लगभग सिर्फ इतने सारे लोगों ने फॉर्म ही भरा है। पिछले बार देखिए फॉर्म जो है दो लाख तीस हज़ार लोग भरे थे और एक लाख अट्ठासी हज़ार लोगों ने एग्ज़ाम दिया था। तो ये मान के चलिए लगभग पचास हज़ार लोग तो पेपर देने ही नहीं जाते हैं। मतलब इसी के हिसाब से अगर हम देखें तो लगभग एक लाख चालीस हज़ार या बहुत हुआ तो एक लाख पचास हज़ार लोग एग्ज़ाम देने जाएंगे। सीटों की संख्या अभी वर्तमान के परिदृश्य में अगर देखा जाए तो एक लड़के के ऊपर जो है लगभग सत्ताईस सौ सत्रह सौ सत्ताईस लोग कंपटीशन में रहेंगे। लेकिन ये कब है? जब सिर्फ सीटों की संख्या 110 है। और ऐसा माना जा रहा है कि सीटों की संख्या आपको ही पता है प्रीलिम्स के रिजल्ट के पहले तक बढ़ाई जा सकती है और ये कम से कम जो है ना वो 200 के आसपास होगी, क्योंकि बहुत सारे विभाग है जिसमें रिटायरमेंट हो रहे हैं हर लेवल में। तो ये मान के चलिए कि सीटें 200 होने वाली है। तो अगर 200 हो गई तो ये जो संख्या है और कम हो जाएगी। ये मान के चलिए कि जो ये 2700 है ये लगभग 900 या 800 के आसपास जो है ना एक पोस्ट पे आ जाएंगी। और जब काफ़ी लोग पेपर नहीं देंगे तो मतलब ये समझिए एक सीट पे 500 लोग के आसपास का ही सिर्फ कंपटीशन रहेगा। तो स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए? सबसे पहले तो आपको पता है कि टोटल 10 यूनिट हैं। समय आपके पास अभी सिर्फ और सिर्फ दो महीने मतलब 60 दिन का बचा हुआ है। मतलब एक यूनिट को आपको तीन से चार दिन में ख़त्म करने की कोशिश करिए। मतलब पंद्रह मा, मार्च सॉरी पंद्रह अप्रैल तक में आपको पूरा सिलेबस ख़त्म करके अपने लिए कम से कम पंद्रह दिन का समय अंतिम में रिवीजन के लिए बचाना है। मतलब आपके पास अभी सिर्फ और सिर्फ पैंतालीस दिन है। पैंतालीस दिन में दस का आप डिवाइड करिए, एक यूनिट को चार से पाँच दिन में ख़त्म करिए। रिवीजन प्रैक्टिस साथ में करते रहिए थोड़ा थोड़ा, क्योंकि अंतिम में सिर्फ पंद्रह दिन में आप सोचें कि सिर्फ पूरा रिवीजन और पूरी प्रैक्टिस भी हो जाएगी तो वो नामुमकिन है। तो घंटे की अगर बात करें अभी तो कम से कम नहीं तो आप आठ से दस घंटे पढ़ने का प्लान बनाइए, तभी इतने कम समय में सिलेबस पूरा हो पाएगा। क्योंकि मेंस की ही बहुत सारी चीज़ें पढ़नी पड़ेगी प्रीलिम्स के पहले, क्योंकि मेंस से भी चार पांच क्वेश्चन प्रीलिम्स के आ जाते हैं। फिर मैं वो अगले वीडियो में बताऊंगा कि मेंस के सिलेबस से प्रीलिम्स से क्वेश्चन कैसे छांटे। ठीक है, चलिए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को शेयर करिए। Thank you, bye.